क्या आप Real Estate या फिर बड़े-बड़े Infrastructure projects में इन्वेस्टमेंट करना तो चाहते हैं, पर पैसे की कमी है? अगर मैं आपसे कहूँ कि इन सब कमर्शियल Real Estate या फिर बड़े-बड़े Infrastructure projects में इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको लाखों या फिर करोड़ों रुपए की ज़रूरत नहीं है और आपका काम महज कुछ सौ या फिर हजार रुपए में ही चल जाएगा, तब क्या आप मुझ पर यकीन करेंगे? जी हाँ दोस्तों, REIT यानी Real Estate Investment Trust और InvIT यानी Infrastructure Investment Trust कुछ ऐसे ही एसेट क्लास हैं जो कम पूंजी वाले निवेशकों के लिए एक वरदान जैसे हैं और वह लोग कम पैसों में भी इनमें निवेश करके रेगुलर इनकम पा सकते हैं। मैंने REIT और InvIT पर कई सारी वीडियोस बना रखी हैं, आप जाकर के उन्हें देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि REIT और InvIT में क्या अंतर है और इन दोनों में से कौन सा आपके लिए बेहतर निवेश होगा। दोस्तों, क्या आपको पता है कि जब पहले-पहले REIT और InvIT लॉन्च किए गए थे तो उनकी टिकट साइज काफी अधिक थी, मतलब उसमें काफी पैसा निवेश करना पड़ता था। पर अभी कुछ ही महीनों पहले सेबी ने REIT और InvIT में निवेश की सीमा को कम कर दिया है। जहां पहले आपको REIT में अप्लाई करने के लिए कम से कम पचास हजार और InvIT के लिए एक लाख रुपए की जरूरत होती थी, वहीं अभी सेबी ने यह रेंज को घटाकर दस हजार से पंद्रह हजार के बीच में कर दिया। अगर आप इन दोनों में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो भी लॉट साइज को घटा करके एक यूनिट कर दिया गया है, जो कि काफी बढ़िया कदम है सेबी के द्वारा। सेबी के इस कदम से रिटेल निवेशक REIT और InvIT में निवेश कर सकेंगे और ट्रेडिंग कर सकेंगे, जिससे कि लिक्विडिटी बढ़ेगी। अब चलिए बात करेंगे कि REIT और InvIT में क्या-क्या अंतर है, जिससे कि आपको इनमें निवेश करने में सहायता मिल सके। सबसे पहले बात करते हैं कि यह दोनों एसेट क्लास आखिर निवेश किस चीज में करते हैं। बात करें REIT की तो इसका पूरा पूरा फोकस होता है Real Estate, जैसे कि commercial building, warehouses, apartments, office space, data centre, shopping mall, godown इत्यादि। InvIT की बात करें तो यह पूरी तरह से अपना इन्वेस्टमेंट Infrastructure assets में करता है, जैसे कि power transmission lines, road, telecom infrastructure, power project, highway, bridges इत्यादि। अब आपकी पसंद है कि आप Real Estate में निवेश करना चाहते हैं या फिर Infrastructure project में, तो फिर इन दोनों की मदद से आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगला पॉइंट है कि निवेशकों को इन एसेट्स की कितनी जानकारी है। देखिए, भारत में Real Estate के बारे में सभी लोग जानकारी रखते ही हैं और उसमें अपने जीवन में कुछ ना कुछ निवेश करते ही हैं। इसलिए अगर मैं REIT की बात करूं तो लोग इसके इन्वेस्टमेंट के तरीके को समझ सकते हैं, क्योंकि अधिकतर लोग Real Estate और उससे जुड़े हुए बिजनेस को समझते हैं।
वैसे भी यह जमीन जायदाद का बिजनेस ऐसा है जो हमेशा अप ट्रेंड में ही रहता है और एक तरह से यह एक एवरग्रीन बिजनेस माना जाता है। वहीं अगर बात करें InvIT की, तो हो सकता है कि किसी Infrastructure एसेट की जानकारी निवेशक के पास में न हो। उदाहरण के लिए मान लें किसी ने एक ऐसे InvIT में निवेश किया जिसके पास पावर प्रोजेक्ट और transmission लाइन का प्रोजेक्ट है, तो फिर हो सकता है उस निवेशक को पावर प्लांट की कार्य प्रणाली के बारे में ना पता हो और इसी कारण वह यह नहीं समझ पाएगा कि आखिर उसका निवेश कैसे और किस तरह से बढ़ेगा। कुल मिलाकर के मेरा कहना यह है कि REIT में निवेश करना और उसके बारे में समझना InvIT की अपेक्षा सरल है। अब इस पॉइंट में हम बात करेंगे इनकम स्टेबिलिटी, यानी जो रेगुलर इनकम आपके पास में REIT और InvIT से आ रही है वह कितनी स्थिर है। देखें, अगर आप REIT और InvIT के स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो फिर दोनों में काफी समानताएं हैं। REIT और InvIT में गवर्नमेंट ने कह रखा है कि 80% वह लोग पूरे हो चुके और इनकम जनरेट करने वाले एसेट में ही निवेश करेंगे, बाकी का बचा हुआ 20% वह लोग अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में निवेश कर सकते हैं। साथ ही साथ एक यह भी नियम है दोनों के लिए कि जो भी रेवेन्यू ये लोग जनरेट करेंगे उनका 90% अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड के रूप में देना पड़ेगा। देखिए, यहाँ तक तो दोनों एक जैसे ही लग रहे हैं, पर अगर बात करें रेवेन्यू जनरेशन में स्थिरता की तो फिर मेरे हिसाब से यहाँ पर REIT ही बाजी मारता है, क्योंकि वह कमर्शियल Real Estate में निवेश करता है और उसके कॉन्ट्रैक्ट्स काफी लंबे होते हैं, जिससे उसको एक रेगुलर रेंटल इनकम मिलती रहती है। वहीं अगर बात करें InvIT की, तो वह भी स्टेबल इनकम देता है, पर REIT से थोड़ा कम हो सकता है। कई बार यह बड़े-बड़े Infrastructure प्रोजेक्ट में ऑपरेशन से संबंधित कुछ परेशानियां आ जाती हैं या फिर टैरिफ की समस्या आ सकती है। कुछ प्रोजेक्ट्स समय पर पूरे नहीं हो पाते हैं, तो इस तरह से उनकी इनकम में थोड़ी बहुत कमी आ सकती है। अब जैसे मान लें कि आपने किसी ऐसे InvIT में निवेश किया है जिसके पास हाईवे और रोड के प्रोजेक्ट हैं और वह टोल कलेक्शन से ही अपनी इनकम करता है। हो सकता है सरकार के आदेश से किसी रोड पर टोल खत्म कर दिया जाए या फिर कम कर दिया जाए, तो उससे उस InvIT प्रोजेक्ट की कमाई पर असर पड़ेगा। ऐसी सब परेशानियां REIT में नहीं होती हैं। अब हम लोग बात करेंगे कि इनमें रेगुलेटरी और पॉलिटिकल रिस्क क्या-क्या है। देखिए, यहाँ भी अगर रेगुलेशन और राजनीतिक खतरों की बात करें तो भी REIT अधिक बेहतर है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अधिकतर प्रॉपर्टी जो होती है वह फ्री होल्ड होती है या फिर किसी गवर्नमेंट के द्वारा लीज पर दी गई होती है, इसलिए इसमें राजनीतिक या फिर नियामक संबंधित जोखिम का खतरा कम ही रहता है। एक बड़ा प्लस पॉइंट REIT में यह है कि अधिकतर उनके क्लाइंट्स बड़ी-बड़ी कंपनियां होती हैं और वह ऐसी ही प्रॉपर्टी को लीज पर लेती हैं जिसमें कोई परेशानी ना हो। इसके विपरीत अगर कोई बड़ा इंफ्रा प्रोजेक्ट है, जैसे कि कोई नया हाईवे, पावर प्रोजेक्ट या फिर कोई transmission लाइन कहीं से गुजारना है, तो इसके लिए हो सकता है कि अप्रूवल मिलने में देरी हो, जिससे कि वह प्रोजेक्ट थोड़ा सा डिले हो जाए।
कई बार आपने ऐसा भी देखा होगा कि कोई बड़ा Infrastructure प्रोजेक्ट पास तो हो गया, लेकिन उसको एनवायरमेंटल क्लियरेंस नहीं मिला, या फिर कुछ संस्थाओं या फिर एनजीओ ने उसके खिलाफ धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया। तो इस हिसाब से देखा जाए तो InvIT में खतरे अधिक हैं। अगला पॉइंट है कि REIT और InvIT में प्रॉपर्टी ownership के क्या हिसाब किताब है। देखिए, आपको पता ही है कि Real Estate में किसी प्रॉपर्टी की वैल्यू समय के साथ साथ बढ़ती रहती है। REIT में आप उस कमर्शियल Real Estate के मालिक हो जाते हैं और समय के साथ साथ आपको उस प्रॉपर्टी की वैल्यू अप्रिशिएशन का भी फायदा मिलता रहता है। InvIT के अंदर जो भी Infrastructure प्रोजेक्ट आते हैं उनके कॉन्ट्रैक्ट्स लंबे तो होते हैं, पर इतने भी लंबे नहीं होते जितने कि REIT में होते हैं। Infrastructure प्रोजेक्ट का समय पूरा होने पर उसे अथॉरिटी को लौटा दिया जाता है और फिर नए प्रोजेक्ट की तलाश की जाती है। वैसे भी बड़े-बड़े Infrastructure प्रोजेक्ट में डेप्रिसिएशन यानी समय के साथ-साथ इसकी वैल्यू कम होती रहती है। अगला पॉइंट है कि किसमें लिक्विडिटी अधिक है। अगर लिक्विडिटी की बात करें तो फिर जब से सेबी ने इसका इन्वेस्टमेंट साइज कम कर दिया है तब से इन दोनों में लिक्विडिटी अच्छी खासी बढ़ गई है, क्योंकि काफी सारे रिटेल इन्वेस्टर इन दोनों एसेट क्लास में निवेश कर रहे हैं। अब जैसे आप देख सकते हैं कि एम्बेसी ऑफिस पार्क REIT का ट्रेडिंग वॉल्यूम एनएसई पर दो लाख बत्तीस हजार सात सौ अंठावन है, वहीं पावर ग्रिड InvIT का ट्रेडिंग वॉल्यूम है दो लाख बीस हजार चार सौ अठारह। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो फिर ट्रेडिंग वॉल्यूम की कोई समस्या नहीं है और इन दोनों एसेट क्लासेस में भरपूर लिक्विडिटी मौजूद है। अब अगला पॉइंट यह है कि क्या REIT या InvIT की मदद से विदेशी बाजारों में भी निवेश किया जा सकता है? अगर आप विदेश में निवेश करना चाहते हैं तो फिर ग्लोबल REIT म्यूचुअल फंड के माध्यम से विदेशी Real Estate में निवेश कर सकते हैं। मैंने ग्लोबल REIT म्यूचुअल फंड्स के ऊपर वीडियोस बना रखे हैं, आप जा करके उसे देख सकते हैं और यह पता कर सकते हैं कि आप विदेश में भी Real Estate में कैसे निवेश कर सकते हैं। पर अगर आप सोच रहे हैं कि आप विदेश में स्थित कोई Infrastructure प्रोजेक्ट में भी निवेश कर सकते हैं InvIT के माध्यम से, तो यह अभी हाल फिलहाल में संभव नहीं है। अब आइए बात करते हैं कि REIT और InvIT में से किसमें अधिक ग्रोथ होने की संभावना है। देखिए, यहाँ भी मुझे लगता है कि REIT में ग्रोथ होने की संभावनाएं अधिक हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि REIT समय के साथ-साथ बाजार को देखते हुए अपने किराए को बढ़ा सकता है, जिससे कि उनकी रेंटल इनकम बढ़ जाए। इसके अलावा भी वह अपनी पुरानी प्रॉपर्टी को रीमॉडलिंग करके ऊंचे दाम पर बेच सकता है या फिर लीज पर दे सकता है। InvIT चूंकि बड़े-बड़े Infrastructure प्रोजेक्ट होते हैं और उन्हें फायदा तब होगा जब वह प्रोजेक्ट के समय ही कम से कम बोली लगाकर इस प्रोजेक्ट को जीत लें। अब चलिए बात करते हैं कि क्या आपको REIT या फिर InvIT में निवेश करना चाहिए कि नहीं। सबसे पहले तो मैं अपनी बात करूं तो फिर मैंने REIT में भी निवेश किया है और InvITs में भी। मेरे हिसाब से अपने portfolio को डाइवर्सिफाई करने के लिए यह एक बेहतरीन विकल्प है। आप REIT या फिर InvIT में से किसमें निवेश करेंगे यह निर्भर करेगा आपके इन्वेस्टमेंट के ऑब्जेक्टिव और आप कितना अधिक जोखिम ले सकते। वैसे अगर आप लंबे समय में रेगुलर इनकम पाना चाहते हैं तो उसके लिए दोनों ही विकल्प खुले हुए हैं, पर मेरे हिसाब से InvIT के अंदर पॉलिटिकल और रेगुलेटरी खतरे ज्यादा हैं, इस हिसाब से REIT थोड़ा सा सेफ इन्वेस्टमेंट लगता है। वैसे आप इन दोनों में से किसी में भी निवेश करें, पर हर क्वार्टर में कंपनी की बैलेंस शीट और एसेट्स की जानकारी और कैश फ्लो जरूर देखें। जैसा आपको मैंने पहले बताया था कि यह बिल्कुल म्यूचुअल फंड के जैसे ही ऑपरेट करते हैं, पर इनकी कार्य प्रणाली म्यूचुअल फंड की अपेक्षा थोड़ी सी कठिन है। इसलिए अगर आप इनमें निवेश करना चाहते हैं तो बेहतर है कि आप अपना रिसर्च करें या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की राय जरूर लें। वैसे अगर आप म्यूचुअल फंड में निवेश करना ही चाहते हैं और यह समझ नहीं पा रहे हैं कि कैसे बेहतरीन म्यूचुअल फंड का चुनाव किया जाए, तो उसके लिए आप देख सकते हैं यह वीडियो।